जो आज जिसको हम कलेक्ट्रेट कहते हैं, ये वास्तव में स्टेट टाइम का महाराज का बना हुआ। पहले स्टेट टाइम के जितने भी ऑफिस थे सब पैलेस में ही लगा करते थे। बाद में 1936-37 के पहले महाराज और उस समय के तत्कालीन दीवान D D daddy master Parsi थे, वो नागपुर से डेपुटेशन में भेजे गए थे, धनजी शाह दुराबजी डैडी मास्टर। ये दोनों महाराज और डैडी मास्टर को इलाहाबाद का हाई कोर्ट पसंद आया था, तो उसी के पैटर्न पे अंबिकापुर में भी वो अपना हाई कोर्ट या कचहरी बनाना चाहते थे। तो महाराज और डीडी डैडी मास्टर दीवान इलाहाबाद गए थे, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट का नक्शा लेके आए, डिजाइन लेके आए और सब कुछ समझ के आए। तो हालांकि वो बहुत बड़ी बिल्डिंग है, उसी के आधार पे छोटे अपने आवश्यकता अनुसार महाराज ने यहाँ कच कलेक्ट्रेट कचहरी का स्थापना किया। वो Raghunath combined high court and कचहरी कहलाता था। तो ये बिल्डिंग बनी, इसी में ऑफिस हुआ करता था। डीडी डैडी मास्टर भी कोर्ट होल्ड करते थे। महाराज रामानुज शरण सिंह भी जो कलेक्ट्रेट का हॉल है उसी में अपना कोर्ट होल्ड करते थे। जब भारत उस समय सरगुजा रियासत से लगी हुई कोरिया और चांद भकार रियासतें थीं। जब स्टेट मर्जर हुआ, भारत की आज़ादी के बाद ये तय हुआ कि सब रियासतें भारत संघ में विलीन होंगी, तब सरगुजा, कोरिया और चांद भखार भी भारत सरकार में विलीन हो गई। तो 31 दिसंबर 1947 तक सरगुजा स्टेट का अस्तित्व रहा। 1 जनवरी 1948 से सरगुजा जिला बना। उस समय सीपी एंड बरार नागपुर राजधानी थी, तो ये बना, इसका गठन हुआ। तो 1 जनवरी को 1 जनवरी 1948 से सरगुजा जिला बना। तो महाराज रामानुज शरण सिंह का लास्ट वर्किंग डे था 31 दिसंबर 1947। तो 1 जनवरी 1948 को महाराज ने वहाँ पे बट वृक्ष रोपा। डीडी आपका जेडी केरावाला पहले कलेक्टर थे। उस समय कलेक्टर का पद नाम डीसी हुआ करता था, मतलब डिप्टी कमिश्नर। इसीलिए अंबिकापुर का कलेक्टर बंगला रोड को आज भी लोग डीसी रोड कहते हैं। डीसी से तात्पर्य डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट नहीं, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर उनका बंगला था वो। तो वहाँ महाराज जो है एक जनवरी को, एक जनवरी 1948 को वो पौधा रोपे थे। दोनों पौधा महाराज और जे डी केरावाला दोनों ने मिलकर ज़मीन के अंदर गाड़ करके उसका मिट्टी पाटा था। तो वो एक प्रतीक है, एक जनवरी 1948 को महाराज ने स्टेट हस्तांतरित किया, तो महाराज की निशानी है, अंतिम निशानी।
अक्सर हमारे आसपास मौजूद कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो बाद में भविष्य में विरासत का रूप ले लेती हैं। ऐसी ही एक विरासत सरगुजा कलेक्ट्रेट के सामने है। यह एक बरगद का पेड़ है।
इस पेड़ को उस वक्त सरगुजा महाराज और तत्कालीन सरगुजा कलेक्टर ने लगाया था, जब सरगुजा महाराज ने सरगुजा के पहले कलेक्टर को सत्ता हस्तांतरित की थी। सत्ता हस्तांतरण के बाद महाराज सरगुजा और सरगुजा के पहले कलेक्टर ने इस पेड़ को लगाया और तब से यह पेड़ इसी स्थान पर विराजमान है और आज यह पेड़ काफ़ी विशालकाय हो चुका है। यहाँ पर इसके पीछे जो आज कलेक्टर की बिल्डिंग है, इस भवन में रियासत काल में कभी सरगुजा स्टेट की विधानसभा और सरगुजा का हाई कोर्ट लगा करता था। फिलहाल इमारत वही है, लेकिन अब उस कार्यालय में, उस भवन में कलेक्टर समेत तमाम शासकीय कार्यालय संचालित होते हैं और उसके सामने यह विशाल बरगद का वृक्ष आज भी विराजमान है, जो सरगुजा की विरासत के रूप में खड़ा हुआ है। देश दीपक गुप्ता, ETV Bharat, Surguja.